Good morning students. You are welcome to CR International Online Study System. Assignment number 32, class 12th Art 7, subject Political Science Hindi medium, date 5 June 2020, topic Peace and Cooperation in South Asia, lesson 6. इसमें हम 1985 में शार्क संगठन के बारे में जानेंगे। शार्क संगठन को हम South Asian Association of Regional Cooperation के नाम से जानते हैं। इसको हम दक्षिण क्षेत्रीय सहयोग संगठन के नाम से हम हिंदी में इसको बोल सकते हैं। इसी को हम शार्क कह सकते हैं। शार्क दक्षिण एशियाई राष्ट्रों का एक संगठन है जिसके अंदर आठ राष्ट्र मुख्य रूप से हैं। इसमें एक साफ्टा की संधि पे साइन किए गए हैं जिसमें सभी राष्ट्र आपस में व्यापारिक समझौते के तहत एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसमें सीमाओं के आर पार मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने के लिए इन इस क्षेत्र में पड़ने वाले जो भी राष्ट्र हैं उनके बीच शांति और सहयोग का एक नया सूत्र कायम हुआ है। और ये साफ्टा की जो संधि है 2004 में इस पर साइन हुए, एक जनवरी 2006 से इसे लागू किया गया। इसमें क्या नियम था, आपसी व्यापार में जो बॉर्डर टैक्स लगता था उसको, उस व्यापार कर को 2007 तक 20% कम करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें विश्वास बहाली की प्रक्रिया भी आपस में बहुत काम की चीज़ है, जिसको हम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स सीबीएम कहते हैं। ये सीबीएम होता है कि एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र पर विश्वास करे, विश्वासघात ना करे। जैसे इस राष्ट्र, इस क्षेत्र में पड़ने वाले राष्ट्र जैसे इंडिया है, पाकिस्तान है, नेपाल, भूटान है, मालदीव है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, इन सभी राष्ट्रों के बीच आपस में तनावपूर्ण स्थितियां ना हो तो इसके लिए उपाय किए गए। लेकिन इस क्षेत्र के अंदर चाइना और अमेरिका ये दोनों प्रमुख खिलाड़ी हैं जो अलग-अलग मोहरे की तरह अपनी चालें चलते हैं और दक्षिण एशिया की जो महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्थाएं मानी जाती हैं इसके अंदर एक इंडिया खास तौर पर इसमें माना जाता है। एशिया महाद्वीप की बात करें तो एशिया महाद्वीप के अंदर दो महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्थाओं में भारत और चाइना का नाम आता है। इनके बीच जब भी कोई मतभेद होता है तो उसका समझौता बातचीत से भी निकाला जा सकता है। अब दूसरी संस्था के रूप में हम दक्षेश और भारत के आपसी संबंधों की चर्चा करेंगे। दक्षेश का मतलब होता है दक्षिण क्षेत्रीय सहयोग संगठन में जितने भी राष्ट्र हैं, जैसे आठ राष्ट्र हैं, तो उन आठों राष्ट्र में जिनमें एक भारत भी है, वो आपस में कैसा संबंध रखते हैं और भारत का योगदान कितना है। जैसे इसकी नींव रखी गई है तो नेपाल की राजधानी काठमांडू में इसका मुख्यालय बनाया गया। बांग्लादेश की राजधानी ढाका के अंदर इसकी 1985 में नींव रखी गई है। तो भारत का इसमें बहुत ही केंद्रीय योगदान रहा है। 2007 में नई दिल्ली के अंदर चौदहवें शिखर सम्मेलन के दौरान अफगानिस्तान को इसका आठवां सदस्य बनाया गया। तो इसके महत्वपूर्ण फैसले भारत के सहयोग से लिए जाते हैं। धन्यवाद।